आज के समय में जादातर बच्चे कार्टून देखना पसंद करते हैं कार्टून को टेक्निकल भाषा में एनिमेशन कहा जाता है और आज के समय एनिमेशन का यूज लगबख सभी फिल्ड में किया जाता है जैसे इंटर्टैन्मेंट, न्यूज मीडिया, एड़िटाइजमेंट, एजुकेशन, फिल्म और डिजाइन एटिसी तो अगर आप एनिमेशन में इंटरेस्ट रखते हैं और इसमें अपना करियर बनाना चाहते हैं तो आज इस वीडियो में हम एनिमेशन कंपनी से रिलेटेड पूरी जानकारी देंगे लेकिन उससे पहले अगर आपने अपने चैनल वर्चुल लर्निंग को सस्क्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए इनिमेशन क्या है जब हम बहुत सारी पिक्चर्स को लगातार चलाते रहते हैं तो ये पिक्चर एक वीडियो की तरह दिखाई देती हैं इसी मुवमेंट वीडियो को एनिमेशन कहते हैं आज के टाइम में एनिमेशन का यूज हर फील में किया जाता है इसलिए इसकी मांग बहुत जादा बढ़ती जा रही है एनिमेशन कमपनी कैसे स्टार्ट करें अगर हम आपको इंडियन एनिमेशन और वी एफेक्स के बारे में बताएं तो ये 2019 में 95 बिलियन रुपय का था और अगले साल ये 156 बिलियन रुपय का हो जाएगा एजुकेशन, फिल्म या कम्मिनिकेशन या किसी दूसरे सेक्टर में भी एनिमेशन का यूज किया जाता है बिना एनिमेशन के आगे बढ़ना बहुत ही मुश्किल काम है एनिमेशन एक टाइप की आर्ट होती है जिसकी हेल्प से रियालिटी को कार्टून के फॉर्मेट में देखा जा सकता है जो इसे ज़्यादा पॉपुलर बनाता है बढ़ाई करने की तुलना में लोग उन चीजों को जादा सीखते हैं जो दिखाई या सुनाई देती हैं एनिमेशन एक ऐसा फील है जिसके लाकों लोग अपना करियर बनाते हैं इस फील में आर्टिस्ट, एनिमेटर, टेकनीशियन और प्रोड्यूसर जैसे बहुत सारे आप्शन मिलते हैं एनिमेशन का यूज एनिमेटेड मुवीज के अलावा 90% फिल्म और एनिमेटेड शो में किया जाता है बिना एनिमेशन या विजूल इफेक्ट के अनिमेटेड फिल्म और एनिमेटेड शो पूरे नहीं होते हैं एनिमेशन में अपना खुद का बिजनिस इस्टेबलिश करने के क्या रूल है एनिमेशन कंपनी एक बहुत बड़ा फील्ड है अगर आप इसमें अपना करियर बनाना चाहते हैं तो आपको इसके बारे में सब कुछ पता होना चाहिए अगर आप एनिमेशन कंपनी में अपना खुद का बिजनिस इस्टेबलिश करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको इन points को दिहान में रखना होगा जैसे Number 1 अपने talent को पहचानिए Animation का field बहुत बड़ा है इसलिए आपको सबसे पहले अपने पसंद का field चुनना होगा Animation में बहुत से field हैं यह कुछ field हैं जिसमें आप अपनी skill को improve कर सकते हैं और अपनी service भी दे सकते हैं जैसे graphic designing, sketch, artist, vfx, editing और programming etc इसके अलावा दूसरे sector में भी आप अपने skill की service दे सकते हैं जैसे filmmaking, news media, advertising और education जैसे sector में अपने client को service दे सकते हैं नमबर दो, एक team बनाईए, अगर आप animation में expert हैं और अपना animation studio open करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको कुछ expert को hire करना होगा क्यूंकि animation company चलाने के लिए आपके पास अलग-अलग skill को जानने वाले expert को अपने काम से जोड़ना होगा जिससे आप एक complete solution provider बन सकें नमबर तीन, company का registration करवाने के लिए company का एक नाम रखें आप चाहें कोई भी company खोलें, क्या studio या फिर कोई individual service प्रोवाइड करें इसके लिए आपको कोई एक brand नाम रखने की दरूवत होगी क्यूंकि किसी भी चीज का नाम उसकी पहचान होती है आप अपनी imagination के हिसाब से भी company का नाम रख सकते हैं क्यूंकि registrar of company या ROC में registration के समय आपको 5-6 नाम बेजने होते हैं क्यूंकि एक ही नाम से दो company या register नहीं हो सकती हैं नमबर 4- company शुरू करने से पहले plan बनाईए आपको एक अच्छा plan बनाने की ज़रूरत होगी जैसे आपकी company की strategy क्या होगी company का main focus किस पर होगा आपकी company कौन सी चीजों में deal करेगी location क्या होगी जैसी सभी बातों के बारे में आपको सोचना होगा और एक plan तयार करना होगा नमबर 5- animation company ओपन करने के लिए ज़ादा पैसों की ज़रूरत होती है इसमें motion graphics, designing, vfx जैसी technology पर work करने के लिए आपको high software technology working professional को hire करना होगा तो इसमें खर्चा आएगा और बाकी का खर्चा office के instructor, staff की salary, branding और marketing का कर्चा भी आपको जोड़ना होगा नमबर 6- अपना एक portfolio बनाएए आप किस तरह के काम करने में expert हैं और आपका project क्या है और best client की delivery की हुई काम की list को combine करके अपना एक portfolio तयार करिए उसके बाद उसे social media पर publish कर दीजिए जिससे लोग आपके काम के बारे में जानेंगे और आपको market में काम मिलने में आसानी होगी नमबर 7- कमपनी का registration करवाने के लिए एक location चुने लोगों तक पहुँचने के लिए आप अपना studio ऐसी जंगा पर खोले जहां पर budget में आप facefully काम कर सकें और आपकी company के लिए एक register office address भी देना होगा office address देना इसलिए जरूरी है जिससे आप बता सकें कि आपकी company की location कहां पर है number 8 company registration के लिए digital signature certificate लेना परता है आपको अपनी company animation company private limited के रूप में शुरू करने के लिए digital signature certificate भी लेना परता है और काम कहां से कर रहे हैं और लोग आप से कहां पर communicate करेंगे digital signature certificate paper certificate के बराबर ही होता है जो आपके company की digital proof of identity होती है जिससे आप online या internet पर अपनी identity proof कर सकते हैं क्योंकि physical document को हम हातों से signature कर सकते हैं लेकिन किसी भी physical document या e-form पर digital signature लगाना परता है digital signature certificate ये बताता है कि company के भीयाब से किया गया signature original है नमब नौ, animation company शुरू करने के लिए कौन कौन से document लगते हैं आपको अपनी animation company एक private limited company के रूप में register करवाने के लिए pen card और passport की ज़रूरत होती है इसके अलावा राशन कार्ट, आजार कार्ट, voter ID या driving license इन सब में से कोई एक चीज़ आपके पास होनी चाहिए नमबर 10, animation company शुरू करने के लिए आपको क्या करना चाहिए animation company कोलने के लिए आपको इसकी deep knowledge लेनी होगी अगर आपने animation की study की है तो आप आजानी से अपनी खुद की company शुरू कर सकते हैं इसके लिए आप degree या diploma course कर सकते हैं डिप्लोमा में admission लेने के लिए आपको 12 clear करना होगा और बहुत से institute इसके लिए entrance exam भी conduct करते हैं कुछ university के नाम है जो आपको degree या diploma course ओपर करती हैं जैसे VIT University Willow, National Institute of Design, Hyderabad, Arena Animation और Maya Academy of Advance, ETC इन institute में आप admission लेकर animation से related course कर सकते हैं animation company में starting salary कितनी होती है आप एक animation company में starting salary 12,000 से लेकर 20,000 रुपए तक पा सकते हैं आपके experience और skill बढ़ने के साथ ही आपकी salary भी बढ़ेगी किसी company में animator बनकर या freelancing करके भी आप अपना experience और skill बढ़ा सकते हैं तो दोस्तों आपको ये video कैसी लगी हमें comment करके जरूर बताएं हम मिलेंगे आप से अगली है झाल झाल